हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न को देखेंगे। फ्रेंड्स, आज आप सभी को जितने भी प्रश्न कराने वाले हैं, आपके पिछले साल के पेपर 2023, 2022, 20, 19 और 2018 में ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, आप सभी का 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में ये सभी प्रश्न 100% फ्रेंड्स आने वाले प्रश्न हैं। फ्रेंड्स, ये ऐसे प्रश्न हैं जो 2024 के लिए वायरल प्रश्न है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा फ्रेंड्स, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में विज्ञान के पेपर में 70 में 70 नंबर आप आसानी से प्राप्त कर सकें। फ्रेंड्स, जितने भी आप सभी को बहुविकल्पीय या लॉन्ग क्वेश्चन कराते रहते हैं, उन सभी का आप डिटेल वीडियो जरूर देखा कीजिए, ठीक है, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95% अंक लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने ये पहला सवाल है आपका। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में कई बार रिपीट हो चुका है। ये 2019, 18, 17, 14, 11 और 2023 के बोर्ड के एग्ज़ाम में यह प्रश्न आ चुका है। तो फ्रेंड्स, ये 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में ये प्रश्न आने वाला है, तो इस प्रश्न को आप ध्यान दीजिएगा। देखिए क्या है आपका प्रश्न, शुद्ध जल का पीएच मान है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, शुद्ध जल का पीएच मान यहाँ पे ऑप्शन दिया है 0 होगा, 1 होगा, 7 होगा या 14। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है कितना होता है, 7। फ्रेंड्स इसके अलावा याद रखिएगा, कभी-कभी आपको शुद्ध जल न दे के आपसे पूछ लेता है उदासीन, ठीक है, उदासीन दे देता है। उदासीन का पीएच मान कितना होता है, तब भी आप आंसर बताइएगा कि 7 होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप 2-3 पॉइंट कंफर्म कर लीजिए अपना। देखिए क्या है कि यहाँ पे होता है 7, यदि 7 से अधिक मान आता है तो उसे क्षारीय कहते हैं। क्या कहते हैं, क्षारीय विलयन कहेंगे। यदि आपका 7 से कम मान रहेगा तो क्या कहलाएगा आपका, अम्लीय कहलाता है, ठीक है। और यदि 7 रहेगा तो उसे उदासीन कहेंगे या शुद्ध जल कहेंगे। तो इस पॉइंट को आप ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, ये आपके 2024 के वायरल प्रश्नों में से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल है, ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। देखिए क्या है आपका कि एच टू एस विलयन का पीएच मान होगा। तो फ्रेंड्स पहले आपको पता होना चाहिए कि जो H two H, H two S है ये है क्या। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें हाइड्रोजन की मात्रा है, हाइड्रोजन की मात्रा होने के कारण ये क्या होगा आपका, अम्लीय होगा।
फ्रेंड्स अभी अम्लीय के बारे में बताएं आपका फ्रेंड्स कि जब अम्लीय होता है तो इसका पीएच मान क्या होगा, सात से कम होगा। यहाँ पे ऑप्शन में देखेंगे फ्रेंड्स तो आप सी वाला ऑप्शन देखेंगे, यहाँ पे दिया है सात से कम, तो ये ये वाला ऑप्शन सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको सभी प्रश्नों का आंसर डिटेल में फ्रेंड्स आपको समझाएंगे, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें फ्रेंड्स, ठीक है। अब फ्रेंड्स आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, तीसरा नंबर का देखिए कि क्षारीय विलयन में फिनाफ्थलीन सूचक का रंग होता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स आप जरूर याद रखिएगा जो ये सूचक होते हैं जैसे फिनाफ्थलीन हो गया, मेथी ऑरेंज हो गया, फिर इसके अलावा लिटमस पेपर हो गया, इस पे सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पे पूछा है क्षारीय विलयन में फिनाफ्थलीन सूचक का रंग होता है, ऑप्शन है गुलाबी, पीला, नीला या रंगहीन। तो फ्रेंड देखिए फिनाफ्थलीन का आप याद रखिएगा, फिनाफ्थलीन यदि क्षारीय विलयन मिलाया जाता है, फिनाफ्थलीन पर क्षारीय विलयन मिलाया जाएगा तो वहाँ पे ये क्या हो जाता है आपका गुलाबी रंग देता है। फ्रेंड्स कभी कभी आपको गुलाबी ऑप्शन में ना मिलकर लाल मिलता है, तो ये भी आपका क्या होगा सही जवाब में आएगा ना, या गुलाबी आपको ऑप्शन मिलेगा या लाल, यदि दोनों ही रहता है तो इसमें से आप गुलाबी वाला को ऑप्शन पर टिक कीजिएगा। समझ में आ गया। इसका सही जवाब कौन सा होगा, बी सॉरी दोस्तों ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका करेक्ट होगा, ठीक है। ये प्रश्न आपको कन्फर्म समझ में आ गया होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका चौथा नंबर का सवाल है, देखिए क्या है फ्रेंड्स, ये प्रश्न आपको पढ़ाए हैं पूरा डिटेल में फ्रेंड्स बताए हैं, आपको यहाँ ट्रिक से बताएंगे कि ऐसे प्रश्न को आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है तो इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स क्या है आपका हाइड्रोजन आयन सांद्रण का पीएच यानी H plus जो है दस माइनस पाँच मोल प्रति लीटर है, पीएच मान होगा। फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो हाइड्रोजन आयन जो सांद्रण होता है उसका मात्रा क्या होता है तो मोल प्रति लीटर होता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन दिया है पाँच है, माइनस पाँच, नौ है और माइनस नौ। तो इस प्रकार के सवाल जब भी आपको हाइड्रोजन आयन दिया रहे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा हाइड्रोजन आयन दिया रहे और यहाँ पे पीएच मान पूछे, यहाँ पे जो इसके घात के रूप में जो मान होगा फ्रेंड्स आपका माइनस में होगा तो इसका आंसर हमेशा किस में बताइएगा, प्लस में बताइए, किस में आएगा आंसर, तो प्लस पाँच आंसर होगा। यहाँ पे जब देखेंगे फ्रेंड्स इसका क्या सही जवाब होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स इस प्रश्न को बिना हल किए भी आप लगा सकते हैं, सेकेंडों में लगा सकते हैं। जैसे घात है तो माइनस घात पे रहेगा तो उसको प्लस में आंसर बता दीजिएगा, वही आंसर होता है, ठीक है। पाँच है तो पाँच ही आंसर होगा, बस ये आपका प्लस में होगा, समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है आपका, देखिए पांचवा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स। देखिए अब यहाँ पे क्या है कि एक विलयन में ओ एच माइनस आयन का सांद्रण एक गुणे दस माइनस बारह मोल प्रति लीटर है, इस विलयन का पीएच मान क्या होगा, देखिए फ्रेंड्स, ये 2018 2012 में ये प्रश्न आपके आ चुके हैं। फ्रेंड्स देखिए, इसका लगाने का तरीका अलग होता है, आपको डिटेल में बताए हैं, यदि आप नहीं जानते हैं तो जाके आप वीडियो को देख सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बहुविकल्पी प्रश्न ऐसे प्रश्न आ जाता है तो इसको ट्रिक से बताएंगे आपको। फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप कि यहाँ पे ओ एच माइनस का दिया रहा है मान, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या है, एक गुणे दस पे माइनस कितना है, बारह है। अब यहाँ पे आपका पीएच मान पूछेगा फ्रेंड्स ना, तो आप देखिए पीएच पहले जब भी आपको पीएच मान निकालना रहेगा तो H प्लस आयन निकालिएगा। देखिए H प्लस आयन निकलेगा कैसे, आपका यही रहेगा, बस इसमें क्या करना है कि एक गुणे दस पे इसको जो है यहाँ पे मान H प्लस का रहेगा, इसको क्या कीजिएगा चौदह में से घटा के बताइए, तो चौदह में से बारह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस दो रखिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जो माइनस दो आया, अब यहाँ पे अभी बताएंगे जब यहाँ पे घात दो होगा यही आंसर होगा, लेकिन ये प्लस में होगा तो प्लस दो होगा, तो इसका आंसर क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ा, आप ट्रिक्स से आप सेकंडों में आंसर दे देंगे। बस यहाँ पे ध्यान देना है कि ओ एच माइनस यदि मान दिया है, यहाँ पे ओ एच माइनस का मान दिया है तो उसको चौदह में से घटा के बताते हैं, और प्लस में हमेशा आंसर किस में बताएंगे फ्रेंड्स, प्लस में बताएंगे, तो चौदह में से घटा के इसको प्लस में आंसर बताएंगे। और यदि यही सवाल आपका H प्लस आयन का मान पता रहे तो उसको डायरेक्ट आंसर बताते हैं। जैसे आपको पहला सवाल चौथा नंबर की इसके ऊपर वाला करा चुके हैं, आप देखे होंगे, समझ में आ गया होगा कि ओ एच माइनस है तो इसको चौदह में से घटा के आंसर बताएंगे, वो प्लस में बताएंगे, तो इसका आंसर दो होगा, ठीक है। आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका छठवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है। आपको बताना है कि जो सल्फर डाइऑक्साइड है उसका जलीय विलयन जब बनाते हैं तो क्या होता है, वो अम्लीय होगा, क्षारीय होगा, उदासीन होगा या उभयधर्मी होगा। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा सल्फर डाइऑक्साइड का फार्मूला होता है एस ओ टू, इसको जल में आप मिलाएंगे आपका जैसे एच टू ओ इसके साथ मिलाते हैं तो ये आपका क्या बनता है, तो इसको याद रखिएगा सल्फर डाइऑक्साइड को जो जलीय विलयन होता है फ्रेंड्स यह आपका क्या होता है, अम्लीय होता है। क्या होता है, अम्लीय। याद रखिएगा कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन कैसा होता है, तो अम्लीय होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसलिए कि उसमें हाइड्रोजन की मात्रा आ जाता है जिसके कारण वो क्या हो जाता है, आपका अम्लीय हो जाता है। समझ में आ गया। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ आपके अगला नंबर का सवाल है सातवां नंबर का, इंपॉर्टेंट भी है सवाल फ्रेंड्स आपके एग्जाम के लिए। अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान होता है। आपको जो अम्लीय वर्षा होता है फ्रेंड्स, आपको पढ़ा रहे थे तो बाकायदे इसको दो तीन चार बार बताए थे फ्रेंड्स कि अम्लीय वर्षा के जल होता है उसका पीएच मान कितना होता है। तो फ्रेंड्स इसको देखिए पहले तो ऑप्शन देख लेते हैं, पाँच दशमलव दो होता है, छः दशमलव दो होगा, सात दशमलव दो होगा या इसके अलावा आठ दशमलव दो होगा। तो फ्रेंड्स देखिए आप इसको डायरेक्ट याद रखिएगा कि अम्लीय वर्षा का जो पीएच मान होता है पाँच दशमलव दो होता है। कितना होता है? पाँच दशमलव दो। इसको याद रखिएगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब फ्रेंड्स देखिए आपके सामने अगला नंबर आठवां नंबर का सवाल है। यह भी आपके बोर्ड के एग्जाम में दो बार प्रश्न पूछा जा चुका है कि क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है, ठीक है, यानी क्षारक के साथ यदि हल्दी मिला दिया जाए तो उसका रंग कैसा हो जाएगा? ऑप्शन है पीला होगा, नारंगी होगा, भूरा लाल होगा या अपवर्तित रहेगा, यानी उसके रंग में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा, क्षारक के साथ यदि आप हल्दी को मिलाते हैं तो उसका जो रंग होता है भूरा व लाल हो जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल देखिए कि किसी विलयन का पीएच मान यदि तीन दिया है तो विलयन होगा, ऑप्शन है क्षारीय होगा, वो उदासीन होगा, अम्लीय होगा या कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो मान तीन दिया है आपका क्या सात से कम है, सात से क्या है फ्रेंड्स कम। और अभी बताए थे कि जो सात से यदि आपका मान कम होता है तो वो अम्लीय होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स यहीं सात से अधिक देता है तो वो कौन सा हो जाता है, क्षारीय होता, और आपका सात देता तो वो कौन सा होता, विलयन उदासीन हो जाता। समझ में आ गया। ये प्रश्न हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं फ्रेंड्स कि आपके पीएच मान से संबंधित एक क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में जरूर रहेगा। देखिए मैं दसवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या है। आपको बताना है कि उसमें अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी होती है। पहले आपको देखिए इस प्रकार के जो सवाल होते हैं फ्रेंड्स, इसका पहले आपको फार्मूला पता होना चाहिए कि इसका फार्मूला क्या होता है। तो फ्रेंड्स इसका सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला लिखेंगे तो H two S O four होता है। इसमें पूछ रहा है कि अम्लीय हाइड्रोजन की मात्रा संख्या कितना है। क्या पूछ रहा है यहाँ पे फ्रेंड्स, अम्लीय हाइड्रोजन का संख्या पूछ रहे थे। यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन कितने हैं फ्रेंड्स, दो हाइड्रोजन है ना। यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका, ए वाला ऑप्शन सही होगा। इसलिए बोल रहे हैं फ्रेंड्स यदि आपको ऐसा सवाल जब भी पूछेगा तो इसका आपको फार्मूला सूत्र याद होना चाहिए। जैसे सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र होता है एच टू एस फोर, तो इसमें हाइड्रोजन कितने हैं, दो है। यहाँ पे परमाणु की संख्या कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। समझ में आ गया। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे अगला नंबर का सवाल है ग्यारह नंबर का। ये भी प्रश्न देखिए क्या है कि पाचन के दौरान उत्पन्न जठर रस की पीएच होती है। तो आपको ये प्रश्न कितने बार बताए थे फ्रेंड्स, कम से कम जब पढ़ा रहे थे आप लोगों को कम से कम तीन चार बार ये प्रश्न बताए थे कि ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स पाचन के दौरान उत्पन्न जठर रस की पीएच मान होता है, तो आप याद रखिएगा जो जठर रस होता है उसका पीएच मान हमेशा सात से कम होता है, अर्थात वो क्या होता है, सात से कम होने का मतलब अम्लीय होता है। क्या होता है वो, अम्लीय होता है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है कि सात से कम, सात से अधिक, सात के बराबर या जीरो के बराबर। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, सात से कम होगा। समझ में आ गया होगा ना। जो जठर रस जो होता है, और फ्रेंड्स इसके साथ याद रखिएगा जो पाचन होता है ना उसमें आपका क्या पाया जाता है, एच सी एल की मात्रा पाया जाता है। क्या पाया जाता है, एच सी एल, जो कि एक प्रबल अम्ल है, इसका मान जो होता है सात से कम होता है। तो इस तरह याद कर रख सकते हैं कि जो जठर रस होता है उसका मान जो होता है सात से कम होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
बारहवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, इसको तो इम्पोर्टेंट कर लीजिए 2024 के लिए। क्या है कि विरंजक चूर्ण का सूत्र होता है। देखिए फ्रेंड्स, ये तो आज ही आप सभी को पढ़ा रहे थे कि विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, विरंजक चूर्ण का जो सूत्र होता है उसको दो तरीका से दिखाते हैं। पहला तरीका तो ये होता है सी ए, ये को छोटा कोष्ठक ओ सी एल और यहाँ पे सी एल होता है। एक तो सूत्र दिखाने का तरीका विरंजक चूर्ण का ये है। दूसरा तरीका क्या है कि सी ए ओ रहेगा यहाँ पे, सी एल सी एल दो बार है तो सी एल टू होता है। एक तो ये हो जाता है फार्मूला, ठीक है। तो विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होता है, तो C A O C L two. इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। फ्रेंड्स, इसके अलावा आप याद रखिएगा जो विरंजक चूर्ण होता है इसे हम क्या कहते हैं, ब्लीचिंग पाउडर के नाम से भी जानते हैं। क्या, किस नाम से? चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिख देते हैं ब्लीचिंग। क्या होता है, ब्लीचिंग, ब्लीचिंग पाउडर। इसको किस नाम से जानते हैं, ब्लीचिंग पाउडर कहेगा या विरंजक चूर्ण कहेगा, दोनों का एक ही फार्मूला है, C A C A O C L two, ठीक है। कभी कभी आपके ऑप्शन ये वाला भी मिल जाता है, तो दोनों आपका सही होता है, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए आपका तेरहवां नंबर का सवाल यहाँ पे है कि धावन सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है। तो फ्रेंड्स आप इसको याद रखिएगा, जो धावन सोडा होता है उसका जो फार्मूला क्या होता है, पहले ऑप्शन देखते हैं। N A two C O three dot ten H two O, N A S C O three या N A C L, N H four C L. तो फ्रेंड्स जो धावन सोडा होता है उसका फार्मूला ए वाला होता है, N A two C O three dot ten H two O होता है, इसको याद रखिएगा। फ्रेंड्स आपके सामने चौदहवां नंबर का सवाल है, ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि ये आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। जंग का रासायनिक सूत्र है, तो फ्रेंड्स ऑप्शन है F E C O three होगा, F E two O three होगा, F E two O three dot X S two होगा, F E C O three dot X S two होगा। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका करेक्ट होगा, इसको याद रखिएगा, जंग का रासायनिक सूत्र, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर पंद्रहवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि एक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की शक्ति दस में माइनस टू कैपिटल एन है, इस विलयन का पीएच मान। देखिए फ्रेंड्स हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मतलब होता है H C L, H C L हुआ, एच सी एल को जब आपका विघटित होता है तो H प्लस आयन में विघटित हो जाता है और सी एल माइनस में विघटित होता है। यहाँ पे H प्लस आयन है ना, तो इसका मतलब H प्लस आयन का मान कितना दिया है, दस में माइनस दो। और फ्रेंड्स क्या पूछ रहा है, पी एच का मान पूछ रहा है। जब पी एच का मान पूछेगा तो बताया तो फ्रेंड्स ना, जो इस पे घात होगा वही मान आपको बताना, जैसे दो है तो दो ही आंसर आएगा, लेकिन ये प्लस में होता है, बस इतना ध्यान देना है। इसका सही जवाब कौन सा होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपका अगला नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे सोलहवां नंबर का क्या है आपका कि क्षारीय विलयन का पीएच होता है। तो फ्रेंड्स आपको तो बताया कि क्षारीय विलयन का पीएच मान क्या होता है, सात से अधिक। इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स यदि सात रहता है तो शुद्ध जल का पीएच मान होगा या उदासीन का होगा, सात से कम है तो क्या होगा, अम्लीय होगा, ठीक है। ये आपको स्टार्टिंग में ही बता दिए थे कि इसलिए कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स ये। देखिए फ्रेंड्स आपका अगला सवाल है सत्रहवां नंबर का कि नींबू और संतरा जो होता है, नींबू और संतरा में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? ऑप्शन है एसिटिक अम्ल होगा, सिट्रिक अम्ल होगा, टार्टरिक अम्ल होगा या कोई नहीं। तो फ्रेंड्स नींबू और जो संतरा होता है, ठीक है, तो इसमें आप याद रखिएगा सिट्रिक अम्ल होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स अट्ठारह नंबर का सवाल आपका है, देखिए क्या है आपका अठारहवां का, कि एक विलयन नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है, इसका पीएच मान होगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपका जो अम्ल होता है, अम्ल जो होता है नीले लिटमस को क्या करता है, लाल कर देता है। याद रखिएगा कि अम्ल जो होता है नीले लिटमस पेपर को क्या करता है, लाल करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कौन सा अम्ल है, विलयन अम्ल है, तो अम्ल का पीएच मान क्या होता है, हमेशा सात से कम होता है। तो इसमें देखिए ऑप्शन छः दिया है, सात दिया है, आठ दिया है, दस, तो सात से कम कौन है, छः है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स ये 2022 के बोर्ड के एग्जाम में यह सवाल आ चुका है, इसलिए इस सवाल को आप ध्यान से देखिएगा। फ्रेंड्स किसी प्रकार के प्रश्न में आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करें, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स 19 नंबर का सवाल है कि जल की कठोरता को हटाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है। ऑप्शन है बेकिंग सोडा का उपयोग करेंगे, धावन सोडा को, विरंजक चूर्ण को या प्लास्टर ऑफ पेरिस को। तो फ्रेंड्स जल की जो कठोरता होता है ना उसे दूर करने के लिए, यानी उसकी कठोरता का हटाने के लिए धावन सोडा का प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसको आप याद रखिएगा। फ्रेंड्स अभी आप धावन सोडा का फार्मूला पढ़े हैं, धावन सोडा का फार्मूला क्या पढ़े हैं फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे लिख देते हैं, क्या पढ़े थे आप, N A two C O three dot ten H two O, ये किसका फार्मूला होता है, धावन सोडा का फार्मूला होता है, ठीक है। अब फ्रेंड्स बीसवें नंबर का सवाल को देखते हैं, निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप बता पाएंगे। देखिए फ्रेंड्स अम्लीय लवण का मतलब होता है कि इसमें आपको हाइड्रोजन की मात्रा उपस्थित है, वही आपका क्या होता है, अम्ल होता है। अब ध्यान से जब ऑप्शन को देखेंगे तो यहाँ एन ए सी एल है, इसमें तो है नहीं, N two S O four इसमें भी हाइड्रोजन की मात्रा नहीं है, के सी एल इसमें भी हाइड्रोजन की मात्रा नहीं है, लेकिन N A H S O four में आ रहा है तो यहाँ पे हाइड्रोजन होने के कारण ये क्या हो जाएगा, आपका अम्लीय लवण हो जाएगा, तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए आपको 20 सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट विज्ञान के क्वेश्चन कराए हैं, ठीक है। आप इन प्रश्नों को आप जरूर पढ़ के जाइएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में आपको बहुविकल्पी प्रश्न आता है 20 नंबर का, वो आप बीसों का 20 प्रश्न एकदम करेक्ट करके आए, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के पास अधिक से अधिक इसको शेयर करें।